Hi everyone, welcome to my channel Om Shri kitchen. मैं आपके लिए लाई हूँ सुपर टेस्टी सुपर हेल्दी मज़ेदार mix veg recipe मेरे तरीके से। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले गैस में रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में ऐड करेंगे सात से आठ टेबल स्पून तेल। गैस की फ्लेम हाई रखेंगे, तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है तो यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़े साइज़ की प्याज, जिनको हमने रफली चॉप्ड कर लिया है। कढ़ाई में ऐड करेंगे। स्टेर करते हुए प्याज को हम जब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज अच्छे से गोल्डन कलर की ना हो जाए। प्याज को जब हम अच्छे से गोल्डन कलर की फ्राई करेंगे तो सब्जी हमारी सुपर टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए इस स्टेज तक प्याज को हमें फ्राई करना है। अब कढ़ाई में जो एक्स्ट्रा तेल है उसे हम निकाल देंगे। कढ़ाई में टू टेबल स्पून तेल हम रहने देंगे। अब यहाँ पर हम ऐड करेंगे कुछ गरम मसाले। एक तेज पत्ता, दो छोटी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, चार से पाँच काली मिर्च, चार से पाँच लौंग डाल देंगे। इन्हीं के साथ हम डालेंगे आठ से नौ पीस लहसुन के। स्टेर करते हुए लहसुन को गोल्डन कलर आने तक हम अच्छे से फ्राई करेंगे। तो ये लीजिए लहसुन अच्छे से गोल्डन कलर के हो गए हैं। तो अब यहाँ पे हम डालेंगे चार हरी मिर्च, दो इंच अदरक के टुकड़े। कुछ सेकंडों के लिए इन्हें भी रोस्ट करेंगे। तो ये चीज़ें सभी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। तो अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे 12 से 13 पीस काजू। काजू को भी हम अच्छे से स्टेर करते हुए गोल्डन कलर होने तक अच्छे से रोस्ट करेंगे। काजू डालने से सब्जी हमारी बहुत ही रिच बनती है और टेस्टी बनती है, तो ज़रूर डालिएगा। अब यहाँ पर मैंने लिया है तीन बड़े साइज के टमाटर, जिनको हमने रफली चॉप्ड किया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक, मिक्स करेंगे। नमक डालने से क्या होता है कि टमाटर बहुत जल्दी से पक जाते हैं। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, ढक देंगे, ओपन करेंगे। इस तरह करते हुए छः से सात मिनट तक टमाटर को हम पकाएंगे। जब तक पकाएंगे जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। ये देखिए इस स्टेज तक है। तो हमने यहाँ पे मसालों में ऐड किया था दालचीनी, तेज पत्ते, तो हम उन्हें निकाल देंगे क्योंकि उनका फ्लेवर मसालों में बढ़िया सा आ गया है। इन्हें हम ग्राइंड नहीं करेंगे, तो इनको निकाल के रखेंगे साइड में। सभी मसालों को हम ट्रांसफ़र करेंगे, ठंडा होने देंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो गैस में हमने पानी पहले ही रख दिया था, पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। तो यहाँ पे हम वेजिटेबल ब्लांच करेंगे क्योंकि फ्लावर, गोभी और गाजर हार्ड रहते हैं, इन्हें हम ब्लांच कर लेंगे। बाकी सब्जियों को हम रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे गोभी और गाजर थोड़े से हम बड़े पीस में काटे हैं, थोड़ा सा इनमें नमक ऐड करेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे, उबाल आने देंगे। तो जैसे ही उबाल आएगा तो यहाँ पे हम वेजिटेबल को ढक देंगे। छः से सात मिनट के लिए हाई फ्लेम में पकाएंगे। बस वेजिटेबल को हमें 65% तक ही पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। इस बात का आप खास ध्यान दीजिएगा। इनको ट्रांसफ़र करेंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो अब यहाँ पे हमारे जो मसाले हैं ठंडे हो गए हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है मिक्सर जार, प्याज ऐड कर देंगे, टमाटर, मसाले सभी चीज़ें अच्छे से ऐड करेंगे। अब यहाँ पर हम पानी ऐड करेंगे, तो पानी आधा कप ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा कि जो हमारे मसाले हैं अच्छे से पिस जाएंगे, बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बनके तैयार होगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं कि कितना सा फाइन सा पेस्ट बन के हमारा रेडी है। बस इसी तरह आपको पेस्ट बनाना है, तभी आपकी सब्जी की ग्रेवी टेस्टी बनेगी। अब यहाँ पे हमने लिया है बाउल और इसमें लेंगे हम मसाले। तो जो दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमने लिया है काश्मीरी लाल मिर्च। बिल्कुल तीखी नहीं होती है, बिल्कुल माइल्ड होती है। सब्जी में कलर बहुत ही बेहतरीन आता है। अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी में मसाले जब हम ऐड करके रखते हैं तो फूल भी जाते हैं और जब हम रोस्ट करते हैं मसालों को तो जलते भी नहीं हैं। तो अब यहाँ पे हमने गैस में रखी है कढ़ाई, इसमें हमने ऐड कर दिया है टू से थ्री टेबल स्पून तेल। तेल को गर्म होने देंगे। अब जो हम वेजिटेबल हैं उनको रोस्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है एक कप बीन्स, आधा कप मटर, आधा कप शिमला मिर्च, जिनको हमने थोड़े से बड़े से क्यूब में कट कर लिया स्क्वायर शेप में। इनको स्टेयर करेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए। गैस की फ्लेम इस स्टेज में हाई रखेंगे। अब यहाँ पे हमने ब्लांच किया था गाजर और गोभी को, इन्हें भी ऐड कर देंगे ताकि अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। बढ़िया से जब रोस्ट हो जाएंगे वेजिटेबल तभी सब्जी हमारी टेस्टी बनती है। तो यहाँ पे हमने पाँच से छः मिनट तक अच्छे से रोस्ट कर लिया वेजिटेबल को, ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब सेम कढ़ाई में हम टू टेबल स्पून तेल ऐड करेंगे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, मसाले ऐड करेंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया तो हमने मसाले ऐड कर दिए। मसालों को अच्छे से हम भूनेंगे जब तक कि तेल और मसाले अच्छे से सेपरेट ना हो जाएं। ये देखिए इस स्टेज तक तो मसाले अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। तो अब यहाँ पे हम जो पेस्ट बनाए थे मसालों का वो ऐड कर देंगे। थोड़ा सा जार में पानी डालेंगे ताकि जो मसाले लगे हुए हैं जार में अच्छे से निकल जाएं। अच्छे से मिक्स करेंगे मसालों को। गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे, गैस की फ्लेम हाई नहीं रखेंगे क्योंकि ग्रेवी में ना बहुत बड़े बड़े से बबल्स आते हैं, आपके हाथों में छींटे पड़ सकते हैं ग्रेवी से। इस बात का आप खास ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे हमने डाल दिया टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, एक छोटी चम्मच नमक को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब हम क्या करेंगे, मसालों को ढक के अच्छे से पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए। बीच बीच में ओपन करेंगे, मिक्स करते रहेंगे मसालों को, क्योंकि मसाले में हमने काजू ऐड किया है तो काजू जब हम डालते हैं तो मसाले कढ़ाई में चिपकेंगे। इससे क्या होगा कि अगर मसाला कढ़ाई के तले में लग गया तो जो सब्जी का टेस्ट है बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा खाने में। इस बात का आप खास ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे हमने दो क्यूब बटर ऐड कर दिया है। बटर डालने से जो हमारी mix veg sabji है सुपर टेस्टी बनती है, तो आप ज़रूर डालिएगा अगर अवेलेबल है, नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा। आप एक चम्मच घी भी डाल सकते हैं। छः से सात मिनट हो गए हैं, मसाले हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं, तेल सेपरेट हो गया है। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है वेजिटेबल। वेजिटेबल को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे हम पानी ऐड करेंगे। पानी अभी हम यहाँ यहाँ पे एक ग्लास ऐड किए हैं, यानी कि एक कप। अच्छे से मिक्स करेंगे, चेक करेंगे, अगर हमें ज़रूरत होगी तो हम ऐड करेंगे। यहाँ पे हमें थोड़ी सी सब्जी गाढ़ी लग रही क्योंकि हम पकाएंगे सब्जी को तो बहुत गाढ़ी हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने सवा कप पानी टोटल ऐड किया है। अब हम ढकेंगे, ओपन करेंगे, गैस की flame medium, medium to high रखेंगे और सब्जी को पकाएंगे छः से सात मिनट के लिए, ताकि बढ़िया सा फ्लेवर आए, टेस्टी सी हमारी सब्जी बने। जब हम सब्जी को पकाते हैं अच्छे से तभी खाने में टेस्टी लगती है।
तो ये लीजिए, यहाँ पे हो गए हैं छः से सात मिनट पकाते हुए। तो यहाँ पे हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला, एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हमने तवा में रोस्ट कर लिया था, मिक्सर जार में डाल के थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया, तभी यहाँ पे हमने ऐड किया है। अब यहाँ पे हम डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून बारीक कटी हुई धनिया पत्ती, मिक्स करेंगे। अब हम क्या करेंगे, बस आधा एक मिनट के लिए सब्जी को हम ढक देंगे ताकि जो हम गरम मसाले, कसूरी मेथी, धनिया पत्ती ऐड किए हैं, सब्जी में बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। तो ये लीजिए, एक मिनट हो गए हैं, हमारी सुपर टेस्टी बनके सब्जी तैयार है। आप इस सब्जी को खा सकते हैं लच्छा पराठा, तंदूरी रोटी, जीरा राइस के साथ, जिसे के साथ भी खाना पसंद करें। यकीन मानिए आपको बहुत ही पसंद आएगी, ट्राई ज़रूर कीजिएगा मेरे कहने पे। तो रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।